हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Indian Oil Corporation Limited में निकली हुई वैकेंसीज़ के बारे में। तो काफ़ी अच्छी एक रिक्रूटमेंट जो है उसके लिए notification जारी किया जा चुका है Indian Oil Corporation Limited के द्वारा। तो इसकी जानकारी देने से पहले, इस वीडियो के शुरुआत से पहले, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस चैनल को, ताकि इस तरह की जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है ऑल इंडिया वैकेंसीज़ की, उनकी जानकारी आप तक टाइमली पहुँच सके और आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म लास्ट डेट से पहले पहले ही फिलअप कर सकें, अगर आप उस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं और आपका एज क्राइटेरिया आपको अलाउ करता है। और साथ ही साथ इनकी पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Telegram चैनल से, जिसका लिंक आपको इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आपको Telegram पे सर्च करना है trending rojgar. अब बात करते हैं इस notification की, इस वैकेंसी notification की। तो ये वैकेंसी notification है इंडियन ऑयल की तरफ से Non-Executive पर्सनल की वैकेंसीज़ के लिए। और इसमें पे स्केल की बात करें तो जितने भी रिफाइनरीज डिवीज़न में रिक्रूट किए जाएंगे उनको इसमें जो स्केल दिया जाएगा वो दिया जाएगा पच्चीस हज़ार से एक लाख पाँच हज़ार का। और पाइपलाइन डिवीज़न में भी सेम स्केल जो है इसमें आपको दिया जाएगा। तो बात करें इसमें नंबर ऑफ पोस्ट एंड जो आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन होगी उसके रिगार्डिंग। नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की अगर यहाँ बात करें तो पहली जो पोस्ट है जूनियर इंजीनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट फोर की, तो इसमें डिफरेंट नंबर ऑफ वैकेंसीज आप देख सकते हैं। डिफरेंट जो रिफाइनरीज हैं, जैसे कि गुवाहाटी में है, बरौनी में है, गुजरात हल्दिया में है, तो इस तरह डिफरेंट जो रिफाइनरीज हैं वहाँ पर different different number of vacancies हैं। जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट फोर प्रोडक्शन की पहले थी, then है पी एंड यू की, उसके बाद है P and U O and M की, then इसके बाद है जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट फोर इलेक्ट्रिकल और जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट फोर की। इसके बाद है वैकेंसी मैकेनिकल और जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट फोर के लिए मैकेनिकल डिसिप्लिन में। इसके बाद है इंस्ट्रूमेंटेशन की वैकेंसीज। इसके बाद है जूनियर क्वालिटी कंट्रोल एनालिस्ट फोर की वैकेंसी। उसके बाद है junior engineering assistant four fire and safety के लिए वैकेंसीज। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ वैकेंसीज जो है निकाली गई हैं इंडियन ऑयल के द्वारा। अब बात करते हैं यहाँ पे पाइपलाइंस डिवीज़न के लिए पहले थी वैकेंसीज रिफाइनरीज के लिए, अब है पाइपलाइंस डिवीज़न के लिए। तो आप देख सकते हैं इंजीनियरिंग असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल की वैकेंसीज हैं, मैकेनिकल की वैकेंसीज हैं, टी एंड आई की वैकेंसीज हैं यहाँ पे। Then इसके बाद टेक्निकल अटेंडेंट की वैकेंसीज हैं यहाँ पे। तो डिफरेंट नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है सभी कैंडिडेट्स के लिए जो इसके लिए एलिजिबल हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी नंबर ऑफ वैकेंसीज निकाली गई हैं। Then इसके बाद बात करें क्वालिफिकेशन पैरामीटर और वर्क एक्सपीरियंस क्राइटेरिया की, तो डिफरेंट वैकेंसीज़ के लिए यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस के साथ साथ एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी बताई हुई है कि किसके लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, किसके लिए क्या वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। तो इसके लिए आपको इसकी पीडीएफ डाउनलोड करनी होगी और उसमें आप अपने रिस्पेक्टिव ट्रेड के अकॉर्डिंग जो है इसमें चेक कर सकते हैं कि आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। तो इसकी जो है पीडीएफ वो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा, काफ़ी क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो पीडीएफ से ही आपको पता चलती हैं। एक वीडियो में एक्सप्लेन करना सारी चीज़ों को पॉसिबल नहीं होता है, तो इसकी पीडीएफ के लिए तभी हमने Telegram चैनल पे इनकी जो पीडीएफ्स हैं वो पहले ही अपलोड कर रखी हैं। अब बात करें इसमें अदर इंस्ट्रक्शंस की, जैसे कि मिनिमम और मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पे क्या होनी चाहिए। तो अगर आप 18 से लेकर 26 साल के बीच में हैं तो आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हैं। अब आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना कैसे है, तो इनकी वेबसाइट पर आपको जाना है I O C L dot com पे। वहाँ पे व्हाट्स न्यू सेक्शन पे जाके, रिक्रूटमेंट सेक्शन पे जाके आपको जो है click here to apply online पे क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म भरना है इसका, जिसके लिए लास्ट डेट एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करने की 21 अगस्त 2024 की। तो 21 अगस्त 2024 से पहले पहले आप ये एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। तो ये था गाइज आज की इस वीडियो में। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ, और इसी तरह की जानकारी आगे भी पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। Thank you guys for watching this video. मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियोस में।